परिचाए राज, आज मैं तुम्हें अपना घर अपने लेप्टॉप की स्क्रीन पर दिखाऊंगा सेच, मैं देखना चाहूंगा मैं अपने घर का पता दे रहा हूँ अब मैं मानचित्र को तब तक बढ़ा करूँगा जब तक की मेरा घर नहीं दिखाई देगा देखो, अब मेरा घर दिख रहा है बहुत अच्छे, यह अच्छी तरह से कारे करता है लेकिन मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ कि यह कैसे कारे करता है अपने घर से पूरी दुनिया में किसी भी जगा को देख पाना कैसे संभव है यह विज्ञान और प्रद्दुकिकी के विकास के कारण ही संभव हो पाया है यह उबग्रह संचार के सिध्धांद पर कारे करता है उबग्रह पृत्वी के आकड़ों को स्कैन करता है और नियमित समय अंत्राल पर इससे पृत्वी को प्रेशित करता है अब तुमें एक SMS मिला या संचार प्रणाली का एक अन्य उधारन है हम अपने देनी चीवन में असंग के विज्ञान अनुप्रयोगों का उप्योग करते है मुझे मेरा उत्तर मिल गया और मैं विज्ञान के बारे में और अधिक जानना चाता हूँ ठीक है आज हम विज्ञान और भौतिक दुनिया के विशय में और अध्यान करेंगे उद्देशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे विज्ञान और भौतिकी को परिभाशित करने में, भौतिकी के क्षेत्र और उस्सा को जानने में, भौतिकी की प्रोध्योकिकी को समझने में, भौतिकी के समाज के बारे में जानने में, प्रकृती में मूल भूत बलों का विशलेशन करने में, भौतिक नियों की प्रकृत प्रेक्षणों और प्रयोगों द्वारा परिवेश के बारे में जानकारी प्राप्त करने का एक क्रम बध तरीका है। यह केवल विज्ञान के कारण ही है भौत की क्या है। प्रकृती और प्राकृतिक वहवार के अध्ययन को एक संगठित तरीके से विविद उपचीर्शकों में विवस्थित करना भौत की कहलाता है। इसकी कई शाखाएं हैं जिनके नाम हैं यांत्रकी, विद्युत, चुंबकत्व, प्रकाशिकी, आधुनिक भौत की आधी। 1900 से पहले की भौत की परंपरागत भौत की कहलाती है और 1900 से आगे भौत की को आधुनिक भौत की कहा जाता है। वैज्ञानिक द्रिष्टिकोन के चार आवश्यक खंड हैं जो इस प्रकार हैं। 1. एक क्रमबध तरीके से प्रिक्षन, 2. परिकल्पना करना, 3. परिकल्पना का विशलेशन करना, 4. प्रस्तावित सिध्धान्त को संशोधित करना, या द्रिष्टिकोन सदैव समस्याओं को वैज्ञानिक तरीके से हल करता है। 2. भौतकी का क्षेत्र एवं उस्सहा। किसी व्यक्ति के चलने से लेकर हजारों किलोमीटर दूर संप्रेशन तक भौतकी का बहुत व्यापक्षेत्र है। समानिता भौतकी को दो भागों में विभक्त किया गया है। 3. स्थूल दर्शिये स्थूल दर्शिये पैमाना लंबाई का वो पैमाना है जिस पर वस्तूओं या प्रक्रियाओं का आकार ऐसा होता है जो नगन आखों द्वारा माप योग्के और अवलोकन योग्के होती हैं। 4. सुक्ष्म दर्शिये सुक्ष्म दर्शिये पैमाना आकार या लंबाई का वो पैमाना होता है जिसका उप्योग ऐसी वस्तूओं की व्याख्या करने के लिए किया जाता है जिन्हें नगन आखों द्वारा आसानी से देखा नहीं जा सकता और जिन्हें स्पष्ट रूप से देखने के लिए किसी लेंस या सुक्ष्म दर्शी की जरूरत होती है भौतिकी ब्रह्मान की पूर्ण समझ तक पहुंचने का प्रयास करती है ये ऐसे मूलकडों का पता लगाने की कोशिश करती है जो उन द्रव्वे बलों का निर्मान करते हैं जो उर्जा के वेवहार और विविद रूपों को निर्देशित करते हैं भौतिकी की प्रद्योकी की नाभिक और इसमें सन्निहित उर्जा का विचार हमें अपार उर्जा उद्पन करने में सक्षम बनाती है डिजिटल तक्नीक के अध्यन ने हमें एक कंप्यूटर बनाने में सक्षम बनाया जो कम समय में प्रक्रिया करता है करनाटक द्वारा सैध्धान्तिक चक्रिये उत्त क्रमणिये प्रक्रिया के विकास से हमें एक इंजन, रेफ्रिजरेटर, एर कंडीशनर आधी को समझने का मौका मिला विद्ध चुम्बकत्व तरंगों और संचरन के अध्यन ने संचार प्रणाली को डिजाइन करने में हमारी साहता की उब ग्रहों के प्रक्षेपन से हम संपदा के बारे में जानने के लिए प्रिछवी की पर्तों को समझने में समर्थ हुए और संचार सुविधाओं को उन्नत करने के अतिरिक्त अपने सौर परिवार से आगे जाने में सफल हुए भौतकी का समाज भौतकी आधारित तकनीक के द्वारा हमारे समाज को बहुत अधिक लाभ मिला है द्रिश्टी सुधार के लिए प्रयुक्त लैंस यादायात के तरीके सस्ती संचार वैवस्था मौसब की भविश्यवानी ये सभी प्रगती के कुछ ऐसे आयाम हैं जो भौतकी के कारण संभव हो पाएं है लेकिन साथ ही इसने विनाश के हतियार भी दिये हैं मिजाइल, परमाणू बम, हाइडोचन बम, सकिंड के एक भाग में ही अकलपनी ये विनाश कर सकते हैं प्रकृती में मूल भूत बल चार मूल भूत बल हैं जिनके नाम इस प्रकार हैं गुरुत्विये बल, विद्द चुमकिये बल, शक्तिशाली नाबकिये बल, दुर्बल नाबकिये बल गुरुत्विये बल मुरहमाण में किनी भी दो वस्तों के बीच पाया जाता है न्यूटन के अनुसार परस पर आकर्शन बल द्रवेमानों के गुणनफल के अनुक्रम अनुपाती होता है और बीच की दूरी के वर्ग विद्क्रम अनुपाती होता है। ये स्थूल तर्शिय स्तर पर एहम भूमी का निभाता है और सभी बलों में सबसे दुर्बल होता विद्धुत चुमकिये बल आवेशों के एक युग्म के मध्धे होता है विद्धुत और चुमकिये बल अलग-अलग नहीं होते तुलना के लिए हम कह सकते हैं कि प्रोटानों के एक युग्म के मध्धे विद्धुत बल उसी दूरी पर उनके बीच गुरुत्विय बल से दस की घात 36 गुना होता है शक्तिशाली नाभिक ये बल प्रोटॉनों और निट्रॉनों को नाभिक में बाधे रखते हैं यह सबसे शक्तिशाली बल होता है और प्रकृती में विद्धित चुम की बल से सौ गुना होता है दुर बल नाभिक ये बल कुछ अनियोनने क्रियाओं जैसे बीटा क्षय में पाय जाते हैं और यह दस की घात माइनस 15 मीटर की कोटी तक की दूरियों में पाया जाता है समय के साथ बदल सकती हैं जबकि कुछ भातिक राशियां समय के साथ नियत रहती हैं ये राशियां प्रकृती की संदक्षी राशियां हैं द्रवेमान, आवेश, संवेख, उर्जा चक्र और दूसरी क्वांटम संख्याएं प्रहमान में होने वाली घटनाओं को शासित करती हैं उर्जा संदक्षन का नियम विविध रूपों में पाया जाता है उधारण के लिए आइंस्टीन की द्रवेमान उर्जा तुलेता की अवधारणा और बंधन उर्जा के लिए उत्तरदाई द्रवेमान ख्षती ये पुष्टी करती है कि द्रवेमान उर्जा का एक अन्यरूप है और संदक्षित रहता है क्या आप जानते हैं 1984 में लौड केल्विन ने पूर्व अनुमान लगाया कि रेडियो का कोई भविशे नहीं है उन्होंने ये पूर्व अनुमान भी किया कि वायू से भारी उड़ने वाली मशीने असंभव है आप्टिकल फाइबर का आविशकार 1966 में दो ब्रिटिश वेग्यानिकों चार्ल्स काव और जॉर्ज द्वारा किया गया जो ब्रिटिश कंपनी स्टेंडर्ड टेली कम्यूनिकेशन के लिए कारे करते थे परदे पर किसी प्रतिविम्ब का सबसे पहला प्रक्षेपन जर्मन पादरी ने किया था 16.46 में एथे नैसियस किर्चर ने हास से चुतरित प्रतिविम्बों को एक सफेट परदे पर एक मुम्मत्ती या तेल की लेंब से प्रक्षेपित किया था 18.46 में एलेक्जेंडर ग्रहम बेल द्वारा टेलिफून के लिए अपना पेटेंट पंजिक रित कराने से एक घंटे पहले एलिशा ग्रे ने अपना डिजाइन पेटेंट करा लिया था मुकदमे के वर्षों बाद पेटेंट बेल को मिला सारांश आईए हमने जो भी सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं किसी समय में सावधानी पूर्वक प्रेक्षणों और प्रयोगों द्वारा परिवेश के बारे में जानकारी प्राप्त करने का एक क्रमबद तरीका ही विज्ञान है प्रकृती और प्रकृतिक वहवार के अध्ययन को एक संगठित तरीके से विविद उपशीर्शकों में विवस्थित करना भात की कहलाता है स्थूल दर्शिय पैमाना लंबाई का वह पैमाना है जिस पर वस्थूओं या प्रक्रियाओं का आकार ऐसा होता है जो नगन आखों द्वारा माप योग के और अवलोकन योग के होती है स्थूल दर्शिय पैमाना आकार या लंबाई का वह पैमाना होता है जिसका उप्योग ऐसी वस्थूओं की व्याख्या करने के लिए किया जाता है जिनें नगन आखों द्वारा आसानी से देखा नहीं जा सकता और जिनें स्पश्ट रूप से देखने के लिए किसी लेंस या सुक्ष्म दर्शी की जरूरत होती है। गुरुत्विय बल ब्रह्मान में किनी भी दो वस्तों के बीच पाया जाता है। विद्धुत्चुमकिय बल आवेशों के एक युग्म के मध्धे होता है। शक्तिशाली नाभिक ये बल प्रोटानों और नूट्रानों को नाभिक में बांधे रखते हैं। दुर्बल नाभिक ये बल कुछ अनियोन्ने क्रियाओं जैसे बीटा क्षय में पाये जाते हैं। कुछ भौतिक राशियां समय के साथ नियत रहती हैं। ये राश्या प्रकृति की संदक्षी राश्या हैं।